हेलो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊगा कि अगर आपको यहाँ पे Google Drive के एप्लिकेशन में You Need Access का प्रॉबलम आता है यानि कि जब भी आप लोग यूज करते हैं तो You Need Access लिखा रहता है तो यह जो प्रॉबलम रहता है वो आपको पर्मिसन सेटिंग करने को बोला जाता है जिसके वज़े से आपको यहाँ पे You Need Access करके प्रॉबलम आता है तो इसका मतलब यह होता है कि आपको यहाँ पे Google Drive के एप्लिकेशन में पर्मिसन सेटिंग करनी पड़ेगी तो पर्मिसन सेटिंग करने के लिए आपको यहाँ पे सबसे पहले क्या करना है आप लोग यहाँ पे अपने फोन में सेटिंग को ओपन करिए सेटिंग को ओपन करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को उपर की ओर आना है और फिर यहाँ पे आपको application का option आएगा तो दोस्तों आपको यहाँ पे click करना है उसके बाद यहाँ पे आपको manage application का option आता है तो आप लोग यहाँ पे click करिए और यहाँ पे आने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे search bar पे click करना है और यहाँ पे आप लोग जैसे ही सर्ज बार में क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको इस तरीके से Google Drive लिखना है तो आपके सामने यह जो Drive का Application है वो आएगा आप लोग यहाँ पे उसको Open करिए Open करने के बाद यहाँ पे आप लोगों को जो है App Permission का Option आता है आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए उसके बाद यहाँ पे आपको Permission सेटिंग देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे आपको File and Media का जो Permission है उसको आपको यहाँ पे Allow कर देना है तो Basically आप लोग यहाँ पे जितना भी Permission मंग रहा है सभी Permission को आप लोग यहाँ पे अपने फोन में Allow कर लीजिए तो आपको यहाँ पे सभी Permissions को Allow कर लीना है ताकि आपको यहाँ पे बाद में और कोई भी Problem यहाँ पे ना आए तो सब Permission को Allow कर लीजिए उसके बाद यहाँ पे आपको कोई भी Problem नहीं आएगी और एक बार आप लोगों को यहाँ पे Google Drive को Play Store में जाके अपडेट करें नहीं तो इससे गाइस यहाँ पे आपकी जो प्रॉब्लम है वो 100% सॉल्ब हो जाएगी